नमस्कार दोस्तों सूआगत है हुआप सभी का आज के सेसन में आज हम एडजेक्टिब के बारे में जानेगे तो आई यह में ना किसदेरी के समझते हैं एडजेक्टिब को हिंदी में हम विशेशन कहते हैं इसके नाम से ही पता लग रहा है विशेशन यानि विशेष्टा बताने वाला ऐसे सभी सब्द जो किसी की विशेष्टा बताएं वो विशेष्ण कहलाते हैं यहाँ पर हम परिभासा पर जाधा जोर नहीं देंगे क्योंकि परिभासा आप किताब से भी रड़ सकते हैं याद कर सकते हैं हम यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ adjective को समझने पर जोर देंगे कि adjective होता क्या है और उसके कितने पिरकार होते हैं मैंने यहाँ पर दो sentence लिखे हैं इन दो sentence के माध्यम से ही आप बड़े अच्छे तरीके से समझ जाएंगे कि हाँ adjective किस चिडिया का नाम है जैसे पहला वाकि मैंने यहाँ पर लिखा है कि वह एक चतुर लड़का है तो वह एक चतुर लड़का है यहाँ पर question केजिए कि वह एक कैसा लड़का है तो हमें उत्तर मिलता है कि वह एक चतुर लड़का है इंगलिज में से हम कहेंगे he is a clever why तो वहें कैसा ललका है वहें ये clever यानि चतुर ललका है गाय काली है तो गाय कैसी है गाय काली है तो यहाँ पर the cow is black यानि ऐसे वे सभी सब्द जो किसी संग्या या सर्म नाम की विशेष्टा बताएं वो विशेष्ण कहलाते है जैसे यहाँ पर ये clever सब्द इस why के चतुर होने के बारे में हमें बता रहा है कि यहाँ जो why यानि जो ललका है वो चतुर है clever है यहाँ पर ये black सब्द हमें बता रहा है कि गाय कैसी है काली है जैसे मैं यहाँ पर कहूँ कि मैं मेरी सर्ड पीली है तो मेरी सर्ड कैसी है? मेरी सर्ड पीली है तो यह पीली सब्द मेरे सर्ड के पीले होने के बारे में विशेष्था बता रहा है तो ऐसे वे सभी सब्द जो किसी संग्या या सरुनाम की विशेष्था बतलाते हैं प्रॉपर एड़ेक्टिव, डिमॉंस्ट्रेटिव, एंटेरोगेटिव और डिस्ट्रिब्यूटिव यह साथ मेल पिरकार होते हैं इन सातों पिरकार के ऊपर मैं अलग-अलग वीडियो बनाऊंगा और वो सारी वीडियो देखने के बाद आप पूर्था समझ जाएंगे कि ह किया होता है और होप आज का यह टॉपिक आपको समझ में आया होगा अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें और सबसे बड़ी बात चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें तो मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए कीप बाचिंग मैं चैनल केट नॉ